Hello my friends, welcome back to the channel Ashish sir. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी बातों पर जो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये एक टीचर के साथ भी हुआ है और हो सकता है आने वाले टाइम पर आपके साथ भी हो सकता है या हमसे पहले कुछ लोगों के साथ हो चुका होगा, ऐसा भी हो सकता है। आप सभी को पता है कि किसी भी तरीके की अचीवमेंट हासिल करना खाने का काम नहीं होता। अगर मैं दिल से बात करूं तो आपको भी पता है कि एक एग्जाम्स को टैकल करना कितना ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, बट एक अचीवमेंट जो आपके स्कूल लेवल की हो, कॉलेज लेवल की हो, लेकिन अगर उसी तरीके के अचीवमेंट अगर आपको ग्लोबली रिकॉग्नाइज किया गया हो तो उसके एक अलग ही बात होती है। क्योंकि जब आप अपने टैलेंट को, अपने बातों को, अपनी अचीवमेंट्स को ग्लोबली रिप्रेजेंट कर पाते हो तो आप सिर्फ और सिर्फ उस अपने देश का नहीं, अपने राज्य का, अपने डिस्ट्रिक्ट का, अपने स्कूल, अपने कॉलेजेस, सबका नाम रोशन करते हो। ऐसे ही एक स्कूल के टीचर है जिनका नाम है रंजीत दिसले सर, जिनको आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। 2020 में इन्होंने ग्लोबल टीचर अवार्ड जीता था। जी हाँ, वही रंजीत दिसले सर जिनके बारे में आप आए दिन कहीं ना कहीं मीडिया में, न्यूज़ चैनल्स में देखते आ रहे हैं कि इन्हें स्कॉलरशिप मिली है, फुलब्राइट स्कॉलरशिप मिली है, जिन्हें 6 महीने के लिए अमेरिका जाना होगा अपने पीएचडी परस्यू करने के लिए, स्टडी करने के लिए, रिसर्च करने के लिए, और उन्हें डॉक्यूमेंटेशन नहीं किया जा रहा है वगैरह वगैरह। आपने XYZ पढ़ा है, उस पर हम ज़्यादा डिस्कशन करने वाले नहीं है। बट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि रंजीत दिसले सर का अचीवमेंट सिर्फ 2020 के सालों में ही था क्या, जब कोविड चल रहा था उन्होंने QR code की खोज की, जहां पर उन्होंने जो लोअर सेक्शन के स्टूडेंट्स थे उनके टेक्स्ट बुक में QR code लाना, जनरेट करना शुरू किया ताकि बच्चे उस QR code को स्कैन करके ऑडियो बुक्स, वीडियो लेक्चर्स या इजीली किसी तरीके के स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर पाए। सिर्फ वो 2020 की अचीवमेंट थी क्या? नहीं, 2016 में भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उन्होंने innovative researcher of the year का अवार्ड ऑलरेडी प्रेजेंट कर दिया था। अब उनका क्या अचीवमेंट है वो सारी चीजें हमको देखना है। इसके पहले जो माइक्रोसॉफ्ट फाउंडेशन है, जैसा सबको पता है माइक्रोसॉफ्ट का नाम कहीं भी आज मैं अगर यहाँ पर आपके सामने वीडियो प्रेजेंट कर रहा हूँ तो हो सकता है या आप वीडियो आप जिस लैपटॉप या डेस्कटॉप की मदद से देख रहे हो उसमें भी जो ऑथेंटिकेट होता है वो माइक्रोसॉफ्ट का है। तो माइक्रोसॉफ्ट अछूता नहीं है, हम सब माइक्रोसॉफ्ट को जानते हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट फाउंडेशन ने भी जो disale guruji है उनको शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा कार्य करने के लिए पुरस्कार दिया हुआ है। उन्होंने QR code की मदद से किस तरीके से इनोवेटिव तरीके से बच्चों को पढ़ाया जा सकता है उसकी खोज उन्होंने की है। इसके अलावा disale guruji को विश्व बैंक ने सलाहकार के तौर पर भी नियुक्त किया है और उन्हें एज अ ग्लोबल कोच की उपाधि दी है, ताकि वो समय समय पर ग्लोबली जो भी टीचर्स ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, शिक्षा के स्तर को बढ़ाना चाहते हैं, उस पर वो काम कर सके। तो इस तरीके की अचीवमेंट खाने के काम नहीं होती है। उसके बाद रंजीत disale सर को जब ग्लोबल टीचर अवार्ड मिला था तो तकरीबन $1 मिलियन, तकरीबन अप्रोक्सीमेटली अगर हम बात करें तो 7.5 करोड़ के आसपास की रकम आती है, जिसमें से आधे से ज्यादा रकम उन्होंने अपने जितने भी उनके साथीदार थे जो कंपटीशन में थे टॉप 10, तो उसमें से बाकी के 9 लोगों को उन्होंने वो अमाउंट को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। उसके अलावा Ranjeet Disale sir world bank के एजुकेशन एडवाइजर है, उन्होंने QR code की और ये QR code का जो पैटर्न था, QR code की जो खोज थी उसको NCERT ने अडॉप्ट कर लिया है। तो ये सारी चीजें अब यहाँ पर जो उनके साथ वाद विवाद किया जा रहा है और ये कंट्रोवर्सी जो बहुत ज्यादा गर्म हो चुकी है, वो उसके पीछे कहीं ना ये कंट्रोवर्सी किरण लोहार सर के वजह से है। अब किरण लोहार सर एक्चुअली है कौन? शिक्षणाधिकारी, एजुकेशन ऑफिसर है सोलापुर के, जिन्हें 2020 में सक्षम अधिकारी के तौर पर उनका पुरस्कार मिल चुका है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें लोहार सर की तो उनका क्या कहना है कि उनका स्टेटमेंट अगर आप जनरली यूट्यूब पर या गूगल पर अगर सर्च करोगे तो आपको ऐसे बहुत सारे स्टेटमेंट उनके द्वारा देखने को मिलेंगे, जिसके बाद आपको थोड़ा सा सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि global teachers award जीतने के बाद disale सर का ये जो अचीवमेंट है उसका बेनिफिट उनके स्कूल्स को नहीं हुआ, ऐसा कोई स्टेटमेंट था जो सुनकर मुझे बहुत बुरा लगा। मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि एक अचीवमेंट पाना बहुत बड़ी बात है, लेकिन अगर वही अचीवमेंट, वही हार्डवर्क अगर आपको ग्लोबली रिकॉग्नाइज किया जा रहा है तो उससे सभी का फायदा होने वाला है। तो आज महाराष्ट्र की छवि, भारत की छवि अगर ग्लोबल लेवल पर अगर पहुंची है, देश के पहले ऐसे टीचर है जिनको global teachers award मिला है, तो ये बहुत बड़ी बात होती है। तो ये सारी चीजें जो है बहुत ज्यादा बोलते हैं ना एक तरीके से गर्मा गर्मी हो गई थी। और इसके अलावा जो disale सर ने उन्होंने ये भी कहा कि मेरा जो डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस है वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ, 25 तक का मेरे को मोहलत मिला था, अगर वो डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट नहीं होगा तो हो सकता है आने वाले टाइम में फुल ब्राइट जो स्कॉलरशिप है वो भी मेरे हाथों से जा सकती है। जिसके बाद सब जगह से ऑल ओवर इंडिया से, ऑल ओवर महाराष्ट्र के शिक्षण अधिकारी या मैं कहूँ कि एजुकेशन ऑफिसर है या उनको जानने वाले जितने भी लोग हैं, वो सब चाहते हैं कि वो अपना PhD pursue करने के लिए अमेरिका की तरफ जाए। तो यहाँ पर वर्षा गायकवाड़ मैडम ने भी वर्षा गायकवाड़ मैडम ने भी यहाँ पर उनको मोटिवेट किया है और उन्होंने कहा है कि दिसले सर के जो भी लीव एप्लीकेशन उसको जल्द से जल्द अप्रूव कर दिया जाए और वो फर्दर स्टडीज के लिए वो आगे जाए। इसके बारे में उन्होंने सोलापुर के सीईओ से भी बात की हुई है, ठीक है। और दिसले सर ने भी अपने Twitter के माध्यम से सारे टीचर्स और स्टूडेंट कम्युनिटी को शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने इस कठिन समय में उनका साथ दिया। उन्होंने इसके साथ साथ सुप्रिया सुले मैडम, बच्चू कड़ू सर और शिवाजी शिंदे सर का भी धन्यवाद किया, जो मराठी और बॉलीवुड के जाने माने एक्टर है। मेरा कहने का सिंपल मतलब क्या है कि अगर दिसले सर की अचीवमेंट्स इतनी हैं और अगर वो फर्दर स्टडीज के लिए उनको स्कॉलरशिप मिले, क्योंकि स्कॉलरशिप मिलना खाने का काम नहीं होता है, स्कॉलरशिप एक दिन की मेहनत नहीं होती है। स्कॉलरशिप के लिए आपने बहुत साल लगाए होते हैं, अपने बहुत डेडिकेशन के साथ आपने वो काम किया होता है। और जैसा कि आप सभी को न्यूज़पेपर्स वगैरह में देखने के लिए मिलेगा, एबीपी लाइव के न्यूज़ के में भी देखने के लिए मिलेगा कि जो लोहार सर है वो उनका जो पूरा कार्यकाल है वो हमेशा कंट्रोवर्सी से भला हुआ ही है। उनके बारे में एक न्यूज़ एबीपी लाइव ने 22 जनवरी यानी 22 जनवरी को एक आर्टिकल उनके लिए उनके बारे में छपा है कि उनके पास, ठीक है, Commonwealth of Vocational University of Tonga Vidyapeeth, यानी उनके जो यूनिवर्सिटी है उनको ऑनरेरी पीएचडी की डिग्री मिली है। बट बाद में जब उसके बारे में जांच पड़ताल की गई तो ऐसा पाया गया कि Commonwealth Vocational University of Tonga नाम का कोई यूनिवर्सिटी है ही नहीं है, बोगस यूनिवर्सिटी है, जिसके बारे में दो का गुनाह दाखिल किया गया, लीगल केसेस हुए एंड उसके बाद टोंगा नाम के शहर से जब कंफर्मेशन किया गया तो उन्होंने भी यही कहा कि इस तरीके की कोई भी यूनिवर्सिटी हमारे यहाँ एग्जिस्ट ही नहीं करती है, ठीक है। यहाँ पर उन्होंने क्लियरली कहा नसल्याचे स्पष्टीकरण त्यांनी दिले। तो इस तरीके के स्टेटमेंट्स देने के बारे में लोहार सर जो है ना पहले से फेमस है। मेरा कहने का मतलब क्या है या मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये कहता है कि आने वाले टाइम में या इसके पहले भी ऐसी तरीके की कोई गलतियां हुई होगी, इसको इंटरनली सॉल्व कर लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। जिस तरीके से दिसले सर ने अगर दिसंबर में कोई एप्लीकेशन दी है और लोहार सर कहते हैं कि उसमें किसी तरीके की मिस्टेक थी, तो वो मिस्टेक्स इंटरनली आप बता दिए होते, आपने 1.5 महीने का समय लेने की कोई ज़रूरत नहीं थी। आप इसमें जो भी सिस्टम आपका जिस तरीके से काम करता है वो एफिशिएंट होना ज़रूरी है। अब एफिशिएंट और एफिकेसी दोनों में फ़र्क होता है, तो समय के साथ साथ सारी चीज़ें ठीक हो जाएगी। और हम सभी as a teachers community, as a student community की तरफ से मैं आप दिसले सर को बेस्ट ऑफ लक कहना चाहता हूँ कि वो फर्दर स्टडीज के लिए अमेरिका जाए और जिस तरीके का मोटिवेशन या जिस तरीके के एग्जाम्पल उन्होंने सेट किया है इंडिया में कि आप अपनी मेहनत से एज ए एजुकेटर के तौर पर भी अपना नाम पूरे दुनिया में रोशन कर सकते हैं, वो सच में इंस्पिरेशन है। और फ्यूचर में अगर आपको कभी मौका मिला तो आप भी अपना नाम ग्लोबल लेवल पर कीजिए, यही आशा है। दिसले सर को आने वाले टाइम में बेस्ट ऑफ लक। और जितने भी स्टूडेंट्स और जितने भी टीचर्स ये वीडियो देख रहे हैं उन सभी से गुजारिश करता हूँ कि इस तरीके के वाक्य अगर हमारे टीचर्स के साथ होते हैं तो उनके साथ उनको सपोर्ट दिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि एक टीचर्स की असली असेट बोलते हैं ना, असली असेट उसके स्टूडेंट्स और उसके टीचर्स कम्युनिटी ही होती है। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी बातें सच्ची लगी होगी, सही लगी होगी। सही लगती है तो लाइक करो, दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल पे बने रहे। मिलता हूँ मैं आपको अगले वीडियो में एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय महाराष्ट्र।